नमस्कार दर्शकों, साहित्य सृजन के इस अंक में आप सबका हार्दिक स्वागत है और आज की इस कड़ी में हम बातचीत करेंगे कथेतर गद्य और कथेतर गद्य के केंद्र में आज जिस कृति को हम विशेष रूप से चर्चा के केंद्र में लाएंगे वो है सुध में हरसूद। और सुध में हरसूद के रचनाकार आज बातचीत में हमारे साथ स्टूडियोज में उपस्थित हैं वसंत सकरगाय। वसंत जी, आपका साहित्य सृजन के इस अंक में इस कड़ी में हार्दिक स्वागत है।
नमस्कार।
आप क्या ही आ, आ, बड़ी बात है कि आपकी कृति सुध में हरसूद प्रकाशित होकर आई है और यूं दर्शकों, वसंत सकरगाय की यूं पहचान साहित्य के परिसर में एक कवि की होती है और निगाहबानी में फूट जब एक दशक पहले उनका कविता संकलन छपकर आया था, उसके बाद वसंत सकरगाय अपनी विभिन्न किस्म की कविताओं को लेकर खासे चर्चित रहे एक प्रयोगधर्मी कवि के रूप में। लेकिन एक दशक बाद वसंत सकरगाय जी सुध में हरसूद लेकर आप आते हैं अपने पाठकों के लिए, लेकिन सुध में हरसूद कविता पर केंद्रित किताब नहीं है, ये कथितर गद्य है, नॉन फिक्शन है। और क्या ज़रूरत पड़ी आपको कि आप जब कविता लिखते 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 अचानक गद्य की ओर करवट लेते हैं और इस गद्य में आकर आप सूद में हरसूद पर फोकस होते हैं अपनी यादों के साथ, तो बताइए कि ये सूद में हरसूद की ज़रूरत आपको कविता से हटकर क्यों पड़ी?
अ, कई बार ऐसा होता है विनय जी कि अ, हर चीज़ कविता के अनुशासन में नहीं आ पाती और उसके लिए हमें एक बड़े फलक की ज़रूरत होती है, एक विस्तार की ज़रूरत होती है।
हम्म हम्म।
तो सूद में हरसूद को लेकर मेरा ये मानना था कि कुछ ऐसी बातें
हम्म हम्म।
जो वहाँ के एक आम जीवन का हिस्सा था और दूसरा ये भी था कि मेरी स्मृतियों में वो सारी चीज़ें थी।
हम्म हम्म।
इसके अलावा हरसूद पर अभी तक जो भी मैंने पढ़ा तो वो एक इस तरह से था कि भाई उस वक्त जो हुआ विस्थापन, मतलब ये 2005 पे विस्थापित हुआ, उसके कुछ साल पहले से कुछ इस तरह की चीज़ें तैयार हो रही थी कि हरसूद डूब रहा है, तो इस तरह से कि वहाँ क्या हुआ होगा, कैसा रहा होगा, तो उस वक्त जो रिपोर्टिंग वगैरह जो थी।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
पर चूंकि क्या है कि मैं हरसूद में पैदा हुआ हूँ, मेरा मिडिल तक का एजुकेशन वहाँ पर हुआ है, तो मुझे ये लगा कि हरसूद के बारे में कई ऐसी चीज़ें हैं जो सामने नहीं आ पाई हैं और उन्हें सामने लाना बहुत ज़रूरी है।
हम्म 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 तो आप इस आग्रह के साथ इसमें आए।
तो इस
आप देखिए, यादों को तो दस्तक देने की आदत होती नहीं है, अचानक आती हैं और अपना एल्बम खोलकर बैठ जाती हैं। तो जब आप सुध में हरसूद लिखते हैं, उसमें किस्सा गोई करते हैं, यादों के सतरों को खोलते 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 वो हरसूद नुमाया करते हैं पाठकों के सामने, जो एक छोटा सा कस्बा था।
हम्म, हम्म,
और ये अलग बात है कि हरसूद की किस्मत में बाद में जाकर उसके वजूद को खोना था, लेकिन उसके बावजूद भी हर कस्बे का अपना एक किरदार होता है, उसका अपना एक चरित्र होता है।
हम्म,
जब सूद में हरसूद की योजना आप बना रहे थे तब क्या खाका था आपके पास में वहाँ के पूरे सामाजिक और सांस्कृतिक ताने बाने का?
देखिए विनय जी, इसीलिए मैं यदि आप देखेंगे तो मैं अपने साढ़े पाँच साल की स्मृति में वहाँ जाता हूँ।
हम्म, हम्म।
पहली चीज़ वो एक ऐसी स्मृति है जिसमें हरसूद की पहचान के लिए कि भाई हरसूद कहाँ है, हरसूद तो कहीं नक्शे में दिखता नहीं था।
हम्म,
जैसे मैं भोपाल भी आता था अपने पिता के पास, तो भाई कहाँ है तुम्हारा हरसूद, तो वो मुझे बड़ी दिक्कत होती थी कि उन्हें क्या बताऊं कि हरसूद कहाँ है, क्योंकि हरसूद वो जिस तरह से देखिए क्या है कि पहली पंचवर्षीय योजना से ही हरसूद को डूबने का या वहाँ एक बांध बनने का, इंदिरा सागर बांध बनने का आ, ये मतलब योजना बन रही थी। तो यही वजह थी कि खंडवा जिले की दो तहसीलें हैं, खंड एक तो बुरहानपुर, तो बुरहानपुर ज़्यादा रीच कर गया और हरसूद पिछड़ता चला गया। वहाँ पर इसलिए कोई प्रोजेक्ट नहीं डल पाया कि भाई इसे तो डूबना है। तो इसके कारण क्या हुआ कि हरसूद को जिस ढंग से उन्नति करना चाहिए था या वहाँ जिस ढंग से वहाँ विकास होना चाहिए था वो नहीं हो पाया। तो वहाँ पर चूंकि विकास नहीं हो पाया इसलिए आम जीवन की जो कठिनाइयाँ रहीं वो वैसी की वैसी रहीं। कोई उद्योग नहीं, कोई व्यवसाय भी थे तो बहुत सीमित थे। तो हरसूद के कुछ लोग जाकर बाहर जाकर उन्होंने फिर अपने व्यापार वगैरह शुरू किए, लेकिन वो हरसूद इसके कारण वो नहीं कर पाया, प्रोग्रेस नहीं कर पाया। पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये रही कि हरसूद की पहचान को लेकर एक ही था फिर, लेकिन हरसूद की अपनी एक इंडिविजुअल पहचान हुआ करती थी। जैसे क्या था कि फिल्म अभिनेता जानी वाकर की ननिहाल जो थी वो हरसूद से बाईस किलोमीटर दूर थी, वह अक्सर आया करते थे, उनके साथ किशोर कुमार आया करते थे, नौशाद आया करते थे, गुरुदत्त आया करते थे। तो ऐसे हरसूद को आ, को जानना या उसके बारे में बताना मुझे जरूरी लगा।
बसंत जी, ये जब आपकी सूद में हरसूद के पन्ने मैं भी पलट रहा था और आपने जिक्र किया, जॉनी वाकर का जिक्र किया, आपने नौशाद का जिक्र किया। नौशाद से मेरी बातचीत हो रही थी तो नौशाद ने एक इंटरव्यू में मुझे भी हरसूद को लेकर जब मैंने बताया, वो मुंबई से भोपाल आए थे और एक बातचीत हुई, तो उस बातचीत के दौरान मध्य प्रदेश के विभिन्न कस्बों शहरों की बात हुई तो उन्होंने हरसूद का जिक्र किया। आपकी किताब में भी बड़ा अच्छा सा किस्सा मैं इसका नौशाद साहब का पढ़ रहा था। ये तो बात हुई वो लोग जो आते रहे।
हरसूद की अपनी एक साहित्यिक और सांस्कृतिक परंपरा भी रही है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
और जैसा कि आपकी किताब के ज़रिए मुझे मालूम हुआ कि वहाँ पर भवानी प्रसाद मिश्र भी आए, वहाँ पर गोपाल दास नीरज भी आए, शिवमंगल सिंह सुमन भी आए, वीरेंद्र मिश्र का बहुत ही अपनापे का नाता हरसूद से था।
हम्म, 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 हाँ, अपना भी हाँ, हाँ।
तो आपने अपने वक्त वक्ती दौर में जब आपके भीतर एक अनगढ़ किस्म का रचनाकार था, किशोर और युवावस्था थी आपकी, तब वहाँ के साहित्य और संस्कृति ने आपके मन पर कैसी छापे छोड़ी?
निश्चित रूप से आ, हमारा जो बचपन होता है, कहा कहते हैं ना कि बचपन तो एक कोरा कागज़ होता है, कैनवास होता है, उस पर जैसा आप चित्र बनाएंगे वैसा उसका चित्र बन जाएगा।
हम्म।
तो मुझे जो संस्कार मिले थे वो हरसूद से ही मिले थे, क्योंकि वहाँ एक कवि लोग हुआ करते थे या उनके साथ अपना कवि गोष्ठियों में उतना मेरे में समझ तो थी नहीं उस वक्त, पहली चीज़।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
दूसरी चीज़ ये थी कि वहाँ जिस तरह गम्मत हुआ करती थी, रामलीला हुआ करती थी, उर्स पर कव्वालियाँ हुआ करती थी, तो ये जो छोटे छोटी चीज़ कवि सम्मेलन हुआ करते थे, तो उसमें अच्छा उस वक्त आपने नाम लिया जैसे वीरेंद्र मिश्र वगैरह जो हैं वो आया करते थे, नीरज जी आया करते थे, तो ये सब इस तरह की जो चीज़ें थी तो निश्चित रूप से हमारे ऊपर कहीं ना कहीं उन चीज़ों के असर पड़ता है।
हम्म। हम्म हम्म। कवि सम्मेलन हुआ करते थे। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। का असर रहा आपके। जी जी। तो उन सारी चीज़ों को लेकर आप उन संस्कारों को, उन स्मृतियों को लेकर फिर आप हरसूद से फिर भोपाल आए और भोपाल में अपना नया जीवन शुरू किया।
हम्म
आ, सूद में हरसूद के किस्सा दर किस्सा आगे बढ़ते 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 कई सारे विमर्श जो हैं इस किताब के ज़रिए खुलते हैं और दो तीन बातें हैं जिसमें कि मुझे ऐसा लगता है कि सबसे पहली बातचीत तो हम ये करें कि जो नॉन फिक्शन है, जो कथेतर गद्य है, तो कथेतर गद्य जो है वो हमारे यहाँ एक ऐसी उसके तहत इतनी सारी विधाएं आती हैं जिसमें निबंध से लेकर हम रेखा चित्रों की बात करते हैं, संस्मरण की बात करते हैं, किस्सा गोई की बात करते हैं।
हम्म।
और पिछले अगर हम पाँच दशकों की बात करें, आधी सदी की बात करें, तो हिंदी के संसार में ऐसी कथेतर गद्य की बहुत ही महत्वपूर्ण किताबें आई हैं और बड़ी चर्चा में रही हैं।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत चर्चा हुई है,
और इसके साथ ही साक्षात्कार और जीवनी लेखन को लेकर भी, पत्रों को लेकर भी काम हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब आपने कथेतर गद्य लिखना शुरू किया, सूद में हरसूद पर जब आप फोकस हुए, तो सबसे बड़ी चुनौती तो यह होती है कि आपको एक शैली अख्तियार करनी पड़ती है और उस शैली के साथ ही दूसरी चुनौती आती है भाषा, जिसके ज़रिए आप पाठकों तक पहुंचना चाहते हैं, एक कम्युनिकेशन, एक संप्रेषण आपका बने उसके साथ।
हम्म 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 हम्म
तो आपसे मैं जानना चाहता हूं कि कथेतर गद्य की सूद में हरसूद लिखते समय ये जो दबाव आपके भीतर रहा होगा, इसने कैसे काम किया और 140 पन्नों की किताब आप लिख पाए?
हम्म। विनय जी, जब मैं इसको लिख रहा था तो पहले मैं इसको एक उपन्यास की शक्ल में लिखना चाहता था, अपनी स्मृतियों के साथ वहाँ जाना चाहता था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
फिर मैंने सोचा कि नहीं, वो तो फिर उसकी फिर भाषा मुझे चेंज करनी पड़ेगी।
हम्म हम्म
तो फिर मैंने सोचा कि जो हरसूद की भाषा थी, देखिए हरसूद जो था वो खंडवा ज़िले की आखिरी तहसील था और वो निमाड़ के बजाय बुहाना यानी हरदा वाला जो क्षेत्र था उसके ज़्यादा नज़दीक था।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो हरसूद की जो भाषा थी उसमें निमाड़ी भी थी, उसमें भुहानी भी थी, उसमें गोड़ कोरकुओं की जो भाषा थी उसके भी शब्द आए थे। और इधर देवास ज़िले का जो नर्मदा पार वाला इलाका है, पामाखेड़ी वगैरह वाला, तो उधर का जो मालवी भाषा, तो मालवी भाषा का भी कुछ हिस्सा था।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो हरसूद की जो एक भाषा थी वो एक तरह का भाषाओं का मिश्रण था, मिश्रित भाषा थी।
हम्म। हाँ मिश्रित भाषा। हाँ।
तो मुझे ये लगा कि जब इसमें कुछ किस्से कुछ गल्प में गया तो उस पर फिर मुझे लगा कि नहीं, वहाँ जो आम आदमी उसमें अधिकतर जो किस्से हैं उनमें संवाद है, संवाद शैली में।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो मुझे ये लगा कि नहीं यार, वहाँ से यदि मैं हरसूद पे लिख रहा हूँ तो हरसूद के जनपद की जो भाषा है, हरसूद का जो जनपद है, वो भी लोगों तक पहुँचना चाहिए, क्योंकि स्थानीय लोक, लोकल जो होता है, है ना, स्थानीयता जो होती है वो भी अपना एक महत्व रखती है।
हम्म। हाँ। हम्म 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 हम्म
मैं इसको चाहता तो हिंदी में भी लिख सकता था, पर मैंने चाहता कि मैं ये चाहता था कि नहीं, इस तरह से भाषा जो है हरसूद जो बोला जाता था, आज की जो पीढ़ी जो हरसूद में हम लोगों के जो बच्चे हैं, जहाँ हम लोग पैदा हुए हैं, या हरसूद के अभी भी जो लोग नए हरसूद में रह रहे हैं, तो उनको ये पता होना चाहिए कि हरसूद में ऐसी भाषा बोली जाती थी।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
आजकल आप देखिए कि कस्बे के अंदर या गाँव के अंदर भी गाँव की भाषा धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है।
हम्म हम्म हम्म। देखिए इसमें आप चूँकि अभी भाषा की बात कर रहे थे तो आपकी इस पुस्तक में इकतालीसवें पृष्ठ पे आप जब सिलसिला शुरू करते हैं तो आप कहते हैं कि दिल लगी ऐसी कि दिल का वो हाल हो जो फिर न हो तो दिल को मलाल हो।
हाँ हाँ। मलाल।
और आगे कहते हैं आप इस फ्लो में कि हरसूद की तासीर हरारत में मजाक और गम्मत कूट कूट कर भरी हुई थी।
हाँ।
ज़्यादातर लोगों की ज़ुबानी नफासत से खासा गुरेज था। संबोधनों में गाली गलौज, तू तड़ाक, आत्मीयता और निकटता के परिचायक थे तो तुम और आप जैसे शब्द परायपन और औपचारिकता के द्योतक थे।
हम्म हम्म।
ये जो आप बात कर रहे हैं कि उसमें जो मजाकिया लहजा है और गम्मतों के साथ बातचीत करना है, छोटी छोटी सी कहावतों और तुकबंदियों के साथ बात करने का जो शऊर हरसूद के किरदारों में रहा है, वहाँ की बिरादरी में रहा है, तो ये सारी की सारी चीज़ें दरअसल एक कस्बे को अपनी मौलिकता में गढ़ने के लिए मदद करती हैं।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
आप जब कविता में आए, मैं थोड़ा गद्य से इतर बात करूंगा।
हम्म।
आपकी नगा निगाहबानी में फूल जो आपकी एक कृति थी और उसमें उसमें हरसूद में बाल्टियाँ, आपकी एक कविता बड़ी चर्चित हुई थी और तब लोगों को पता चला था कि हरसूद जो डूब चुका है, उसके आप बाशिंदे हैं और हरसूद की बाल्टियाँ।
हम्म। जी।
तो देखिए हरसूद की बाल्टियों में ऐसा क्या था, लेकिन आप बाल्टियों के ज़रिए एक ऐसा मिथक गढ़ते हैं जो कि वहाँ की हरसूद की तासीर को और वहाँ की तस्वीर को बयां करता है।
हम्म। जी।
तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ों को आप लेकर आए। मैं चाहूँगा कि बसंत जी, ये शुरुआत तो मैंने की, लेकिन एक कोई सा मज़ेदार सा किस्सा आप अपनी किताब का हमारे दर्शकों को सुनाइए। और हरसूद के इन किस्सों से गुजरते गुजरते जो जैसा कि बसंत सकरगाय ने कहा कि वहाँ की जो भाषा में जो वहाँ के जनपद की जो गंध आती है, मिट्टी की जो सुगंध आती है और मिश्रित भाषाओं का जो एक संस्कार वहाँ की भाषा पे पड़ता है, किरदारों पे पड़ता है। तो आपसे निवेदन है कि बसंत भाई सुनाइए।
विनय जी, मैं एक छोटा सा हिस्सा पढ़ रहा हूँ जो हिंदी में ही है कि किस तरह से आधुनिकता जब जाती है तो हमारी परंपराओं को या जो आ, हमारी जो पुरानी चीज़ें हैं उनको किस तरह प्रभावित करती है, उसका एक छोटा सा हिस्सा हम आपको पढ़ के सुनाता हूँ।
हम्म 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 हम्म। स्वागत है, स्वागत है।
आम की गुठली और पीपल पात की पिपरी पुंगिया बजाने वाले बच्चों के हाथों में अब वे सीटियाँ और पुंगे थे जिनमें फूंक मारते ही छोटे से पिंजरे में कैद प्लास्टिक की गुड़िया झूम झूम कर नृत्य करती थी।
हम्म। वाह।
फुग्गा फूलने पर फुग्गे की वाही देह पर भगवान और सीने तारिकाओं के चित्र उभर आते हैं। श्रुति परंपरा के प्रभामान स्त्री कंठों में रचे बसे पारंपरिक लोकगीतों के साथ ढोलक, झांझ मजीरे और बांसुरी का संगतकारी रस माधुर्य धीरे धीरे सिमटने लगा तथा टेप रिकॉर्ड और रिकॉर्ड प्लेयर के कर्कश भोंपुओं ने लोगों को कानों पर हाथ रखने को विवश कर दिया।
हम्म। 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 वाह।
स्वस्फूर्त अभिनय और आशु कवित्व से नौ रसों को प्रसूत करती जीवंत गंबतों की जगह प्रोजेक्ट फ़िल्में काबिज होने लगी।
हम्म।
बस क्या पहुँची, बस के टायरों ने ग्राम जीवन की पगडंडियों को नेस्तनाबूद कर दिया और अपने निशान छोड़ दिए।
वाह, क्या बात है। सिर्फ नक्शे कदम रह गए याद आता है। और इसके साथ साथ एक कस्बा, भले ही हरसूद जैसा कस्बा जल समाधि ले चुका है, लेकिन उसके बाद भी यादों में बहुत सारी चीज़ें बाकी रहती हैं।
हम्म, हम्म।
वसंत भाई, हर आदमी के भीतर यादों की एक नदी बहती है और उसके किनारों पर बैठकर वक्त की लहरों को गिनना हमेशा उसे बहुत अच्छा लगता है। जब हम किस्सा गोई की बात करते हैं, नॉन फिक्शन की कृतियों की बात करते हैं, तो राजेश जोशी का किस्सा कोताह भी याद आता है।
किस्सा होता है।
मुझे विनोद भारद्वाज की गली कासिम जो है विशेष रूप से याद आती है।
हाँ हाँ हाँ।
महादेव वर्मा ने कितने सारे संस्मरण और रेखा चित्र लिखे और उसके बाद तो हमारे इस कथेतर गद्य में इतनी सारी कृतियाँ आई।
देखिए, हम नाम तो बहुत सारे ले सकते हैं।
ममता ममता कालिया का अंदाजे बयां रवि कथा।
रवि कथा, रवि कथा बहुत अच्छी किताब आई और उसके बाद तो बच्चन ने भी बहुत सारे संस्मरण लिखे।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
आ, मुझे यतीन्द्र मिश्र की कुछ जीवनियाँ याद आती हैं जो उन्होंने बहुत सारे, जैसे उन्होंने देखिए गिरजा देवी पर, सोनल मानसिंह पर, गुलजार पर वो काम कर रहे हैं। ये सारे हमारे कथेतर गद्य की श्रेणी में आती है चीज़ें।
हम्म।
अब देखिए कि क्या ही दिलचस्प बात है ये साहित्य के आज के समकालीन परिदृश्य को देखें तो मुझे लगता है कि that is the turning point I think कि हम कहानी और कविता के को बचाए रखते हुए भी हम कथेतर गद्य की तरफ अब इस समय करवट ले रहे हैं।
जी जी।
ये कथेतर गद्य की जो ज़रूरत है वो क्यों हमारे समय में इतनी ज़्यादा है? खासतौर पर नई जनरेशन जो है, जो नई पीढ़ी है, वो कथेतर गद्य को बहुत पसंद कर रही है।
उसकी वजह यह है विनय जी कि उपन्यास अभी इन दिनों जो आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
मतलब गिने चुनों की बात कर दूँ, बाकी कहानियों को भी आप देख लीजिएगा कि बहुत ज़्यादा आपको प्रभावित नहीं कर पा रही है।
हम्म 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 हम्म
कथेतर गद्य में एक गुंजाइश ये होती है कि इसका अनुशासन आप अपने हिसाब से तय कर सकते हैं कि भाई आपको कहाँ कैसे इसको लेके जाना। हालांकि कहानियों में भी कर सकते हैं, उसमें भी कर सकते हैं, लेकिन कथेतर गद्य का मुझे ये लगता है कि वो आ, लोगों को इसलिए भी ज़्यादा प्रभावित करती है कि वो आ, अपने जब लेखक जो है वो अंदर से अपना जो किरदार एक रख रचता है, हैं, और बाहर का जो किरदार रचता है उसको कहीं इस तरह का एक सामंजस्य वो बनता है जो शायद पाठकों को ज़्यादा पसंद आते हैं।
हम्म हम्म। वसंत जी, मैं ऐसा सोचता हूँ कि हमारी जो कहानी है और उपन्यास है उसमें आप जो है कि कल्पना और यथार्थ का गठजोड़ करते हैं, है ना।
हाँ।
लेकिन ठीक है, उसमें यथार्थ कितना है नहीं मालूम, लेकिन फिर भी कल्पना का ताना बाना उसमें बहुत ज़्यादा है।
हम्म।
आ, लेकिन कथेतर गद्य में सबसे बड़ी बात यह है कि आप निहायत यथार्थ को रचते हैं, अपने अनुभव को रखते रचते हैं।
हम्म। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
यदि हम अमृतलाल बेगड़ का यात्रा वृत्तांत पढ़ते हैं, सौंदर्य की नदी नर्मदा, तो देखिए सौंदर्य की नदी नर्मदा को लिखते समय वो जितने किनारों से, जितने जंगलों, पहाड़ियों से, रास्तों से गुजरे हैं और हर बार नर्मदा को फोकस करते हुए लिखते हैं और उन तमाम पगडंडियों से गुजरते हुए वहाँ के जनपद को, वहाँ के संस्कारों को, तीज त्योहारों को लिखते हैं।
हाँ हाँ, नर्मदा।
एक बहुत रम्य शैली में अपना ये काम करते हैं। तो सबसे अच्छी बात यह है उसमें कि वो जो कुछ भी लिख रहे हैं वो बिल्कुल निहायत यथार्थ है।
यथार्थ है, बिल्कुल यथार्थ।
है एक अच्छी भाषा का संस्कार चूंकि उनके मन पर है, और यदि उनकी बात करें तो उनके पास तो एक कवि मन भी था, वो चित्रकार भी थे।
हम्म। हम्म।
तो बहरहाल बात यह है कि कथेतर गद्य ने इधर नई पीढ़ी को इसलिए आकृष्ट करके रखा है क्योंकि वो पूरी तरह से अपने समकाल में भी है और अपने यथार्थ से भी उसको जोड़ती है।
यथार्थ में भी है।
आपकी किताब के ज़रिए जब कथितर की बात करते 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 मैं आता हूँ, जब मैं इसे पढ़ रहा था तो उसमें जैसे कि अभी बात हुई कि वहाँ का साहित्यिक और सांस्कृतिक जो जगत था हरसूद का, जिसने आपके मन पर भी असर किया, तो एक किस्सा जो है वो जो मुझे बहुत पसंद आया, मैं चाहूँगा कि हमारे दर्शकों को वो किस्सा मैं ज़रूर पहुँचाऊँ।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो उसमें आप एक बात करते हैं कि कव्वाली की महफिल की बात करते हैं और उस महफिल को अपनी तरह से शब्द में पिरोते हुए आप कहते हैं कि उर्स का मौका था और उस रात कव्वाली का शानदार मुकाबला था।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
लखनऊ की मकबूल खातून कव्वाल और मुंबई के एक हरदिल अजीज कव्वाल की यह जोड़ी कांटे की टक्कर और शायराना तकरार की वजह से दुनिया जहान में मशहूर थी। इस शानदार जलसे का लुत्फ उठाने कव्वाली के आशिक बड़ी दूर दूर से तशरीफ लाए थे। रात के दूसरे पहर कव्वाली पूरे शबाब पर पहुंची तो खातून कव्वाल और कव्वाल साहब के बीच वजूद को लेकर दिलचस्प नोकझोंक शुरू हो गई। एक दूसरे को लाजवाब करने की गरज से तत्काल एक से एक उम्दा शेर बनाए जा रहे थे और पेशकश का अंदाज इतना दिलकश कि सुनने वाले दिल थाम कर वाह वाह कर उठे। जब भी कोई शेर सुरों में ढलकर निकलता, हैसियत के मुताबिक लोग बाग रुपयों की बख्शीशों से फनकारों को नवाजते। नाम की पर्ची भी मंच पर पहुंचाई जाती। कव्वाल कव्वाली के बीच में अपने कदरदान का नाम पढ़ता और बख्शीश के रुपयों को सिर आंखों से चूम कर कदरदानों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता। उसके साजिंदे भी ढोल बजाकर तीन मर्तबा कदरदां का नाम दोहराते और रात के सन्नाटे को चीरता कस्बे के कोने कोने में कदरदां का नाम गूंज जाता। अब देखिए कव्वाली की ये महफिल थी जिसको कि अगर हम तीस चालीस बरस पहले की ये कव्वाली का मुझे लगता है महफिल का जिक्र है और किस तरह से वो महफिलें सजा करती थी और उस कस्बे के लिए तो ऐसा लगता था इसे इसे बड़ा जलसा हो।
हम्म हम्म।
अब बहुत सारी महफिलें सजने लगी, सब कुछ है, लेकिन एक कस्बे की किस्मत में जिस तरह की चीज़ें होती हैं वो उसके सिर माथे रखता है। तो बहरहाल ये बात तो हुई एक छोटी सी महफिल की। इसके साथ आपकी किताब यानी कि इस कथितर गद्य को पढ़ते पढ़ते एक और बड़ा हमारे समय का ज़रूरी विमर्श मेरे सामने आता है और उस पर भी हम थोड़ी सी चर्चा मुझे लगता है हमको कर लेनी चाहिए, और वो है विस्थापन की।
विस्तार।
देखिए हरसूद जो है, जब जल समाधि हरसूद ने ली तो सारे लोग उस अपनी सीमाओं से बाहर चले गए, लेकिन उसके बाद भी हरसूद बार बार याद आता रहा। और जैसे सूरदास ने कहा है ना कि मेरो मन अनंत कहाँ सुख पाए, जो जहाज का पंछी उड़ी उड़ी पुनी जहाज पे आए।
पुनिया।
तो अपनी सरजमी तो होती ही ऐसी है कि बार बार वहाँ रमने को जी चाहता है और एकमात्र जरिया बाद में बचता है स्मृति। तो स्मृति का धागा पकड़कर वहाँ पर पहुँचता है वो व्यक्ति। तो ये विस्थापन है, वो विस्थापन अपने आप में कई किस्म के भीतर, मन के भीतर असर पैदा करता है। आ, आपका इस विस्थापन को लेकर क्या कहना है, जबकि आपने इस कविता में तमाम उन स्मृतियों को लिखा है, संक्षेप में?
विनय जी, विस्थापन देखिए, उसको मैं एक चार दो चार उसमें बयां कर दूं कि मैं दुनिया के किसी भी कोने में जा सकता हूं, लेकिन अपनी जन्मभूमि पर नहीं जा सकता, हरसूद नहीं जा सकता मैं, क्योंकि वो डूब चुका है।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
तो हमारे पास जिंदा रहने के लिए या हरसूद, मतलब जो भी बाशिंदे हरसूद के या टिहरी के हैं, जो भी हैं, तो हमारी स्मृतियाँ ही हमारे साथ हैं।
हम्म। हम्म।
और मुझे ये लगा कि इन स्मृतियों को मैं कैसे ज़िंदा रखूं या आने वाली पीढ़ी को कैसे हम सौंपें, तो इसलिए मुझे लगा कि सूद में हरसूद पर लिखना चाहिए और ये किताब लिखी।
हम्म। हम्म। देखिए, ये बात है जो आपके विस्थापन का जो दर्द आपके भीतर है। यदि मैं बात करूँ तो विस्थापन पर तो बहुत सारा लिखा गया है, प्रचुर मात्रा में साहित्य लिखा गया और एक हमारे समय में एक आ, बड़ा डिस्कोर्स का विषय मुझे लगता है कि हमारे यहाँ जो विस्थापन बनता है।
हम्म हम्म।
तो ऐसी किताबें बहुत सारे विमर्शों को पैदा करती हैं। आपकी किताब सूद में हरसूद में बहुत सारे किस्से हैं। दरअसल वो किस्से सिर्फ और सिर्फ मनोरंजन का ज़रिया भर नहीं है, एक सामाजिक सांस्कृतिक जो है विमर्श उसमें से निकलता है। और हम देखते हैं कि ज़हीर कुरैशी का एक गीत मुझे याद आता है कि एक नदी सागर से मिलकर गाना भूल गई। तो जब महानगर में जब कस्बा और गांव बदलता है ना, तो दरअसल वो अपनी एक महक को भी कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि वो भी खारिज होता हुआ पाता है। लेकिन उसके बाद भी ये जो कस्बे हैं, उसकी जो मटियारी गंध है, उसकी सौंधी सी खुशबू है और उसके साथ जुड़े हुए जीवन के कुछ मूल्य हैं, कुछ तकाजे हैं, वो कभी भी नष्ट नहीं होते हैं। सूद में हरसूद के जरिए कथेतर गद्य की एक बहुत अच्छी कृति हिंदी संसार को आपने दी है। वसंत भाई, आपका बहुत बहुत स्वागत और हम उम्मीद करते हैं कि अगली फिर कोई किताब के जरिए आप अपने पाठकों से मुखातिब होंगे और इस तरह से सूद में हरसूद जैसी कोई किताब की सौगात फिर हिंदी पाठकों को मिलेगी। आप हमारे इस साहित्य सृजन के इस अंक में, इस कड़ी में हिस्सा लेने के लिए वसंत भाई आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। और दर्शकों, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मुलाकात होगी सृजन साहित्य सृजन की अगली कड़ी में। इसी के साथ आप सबसे आज्ञा, शुक्रिया।